इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है यह, ये उनको समझाने की ज़रूरत है। ये साढ़े इक्कीस बाईस साल की उम्र में जाकर के वो अपना निजी तौर पे 22-25 लाख रुपए का मालिक हो जाएगा और उस पैसे से वो अपना रोजगार भी कर सकता है। प्लस टू मैट्रिक स्तर के छात्र को अगले चार साल अगर हम ये अपॉर्चुनिटी दे, चार साल बाद जब आप घर वापसी करेंगे तो आपके पास अपना 20-25 लाख रुपया होगा, जिससे आप अपने करियर को बना सकते हैं। अग्निवीरों के पास लॉट्स ऑफ अपॉर्चुनिटी है जॉब लेने का।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ शिवम। अग्निपथ योजना को लेकर पूरे देश सहित पूरे बिहार में आज सुबह से ही प्रदर्शन हो रहे हैं। कई जगहों पर छात्रों के द्वारा ट्रेनों में आग भी लगा दिया गया है। ऐसे में इस वक्त हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री जीवेश मिश्रा, हम उनसे बात करेंगे। सर, जिस तरह से पूरे देश के साथ साथ अगर हम बिहार की बात करें तो लगातार जो छात्र हैं वो उग्र प्रदर्शन कर रहे हैं, केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं।
देखिए, कुछ जो हमारे नेता हैं, साथी हैं, राजनीतिक रूप से जुड़े हुए लोग हैं, कल आज मैं पढ़ रहा था बिहार के नेता प्रतिपक्ष का बयान अखबार में, इन लोगों ने भ्रम की स्थिति खड़ा किया है युवाओं के बीच। एक शानदार मौका है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है युवाओं के लिए, जो साढ़े सत्रह साल में चार वर्षों के रोज़गार एक अपने लिए नौकरी या रोज़गार कहते हुए करते हुए इक्कीस साढ़े इक्कीस बाईस साल की उम्र में जाकर के वो अपना निजी तौर पे 22-25 लाख रुपए का मालिक हो जाएगा और उस पैसे से वो अपना रोज़गार भी कर सकता है। और जो उम्र उसके पास आगे बचा हुआ है वो चाहे तो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी भी कर सकता है अपने पैसे से, आत्मनिर्भर होकर के, बिना डिपेंडेंट हुए अपने गार्जियन पर, अपने घर वालों पर, वो खुद अपने पैसे से अपने फ्यूचर का निर्माण कर सकता है। हम कहते हैं कि इस प्रकार के अच्छे अपॉर्चुनिटी जो युवाओं के लिए आया है, उसको लेकर के सभी दलों को दलीय भाव से ऊपर उठ करके और उनको समझाना चाहिए, न कि इसमें भ्रम की स्थिति पैदा करनी चाहिए। हम ये बिहार के जो युवा हैं या देश के जो युवा हैं, उनको समझाने की ज़रूरत है। इस नौकरी के साथ-साथ सरकार ने जो सामान्य रूप से अन्य अपॉर्चुनिटी छात्रों को मिलती है, वो किसी नौकरी को न तो रोका है न टोका है। सरकार एक अलग से अग्निवीर करके, अग्निपथ करके कोई योजना अगर अगर लाई है तो हम समझते हैं कि उसका लाभ बड़े पैमाने पर नए फ्रेशर्स स्टूडेंट को मिलेगा, जो 21-22 की उम्र के बाद नए तरीके से अपने रोजगार को खड़ा कर सकते हैं, अपने कैरियर को बना सकते हैं। तो इस प्रकार का मौका तमाम प्रकार के अपॉर्चुनिटी को रहते हुए सभी प्रकार के जॉब जो उपलब्ध है पहले से, सरकार समय समय पर जो वैकेंसी लाती है वो सभी उपलब्ध है, वो सभी को रखते हुए सरकार अगर नए तरीके का मौका, नए अवसर अगर पढ़ने वाले छात्रों को साढ़े सत्रह साल में अगर आप देखिए तो एक विद्यार्थी मैट्रिक पास कर पाता है, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा हुआ तो प्लस टू कर लेता है। तो प्लस टू मैट्रिक स्तर के छात्र को अगले चार साल अगर हम ये अपॉर्चुनिटी दे कि आप एक कामयाब इंसान बनेंगे और साथ ही साथ चार साल बाद जब आप घर वापसी करेंगे तो आपके पास अपना 20-25 लाख रुपया होगा जिससे आप अपने करियर को बना सकते हैं। इस बात को समझाने की ज़रूरत है। और अगर आप चाहें तो उनके लिए अन्य प्रकार के नौकरी में भी अवसर, चाहे वो असम राइफल्स हो, चाहे पारा मिलिट्री हो, इस प्रकार के जॉब के लिए उनका द्वार खुला मिलेगा, उनको उसमें प्रायोरिटी मिलेगी, उनको उसमें अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो ये तो गुणों गुण ही गुण वाला योजना है, युवाओं के लिए लाभ ही लाभ वाला योजना है। हमको लगता है कि ज़रूर हमारे नौजवान साथियों में किसी पॉलिटिकल मित्रों ने ही भ्रम फैलाया है, अदरवाइज इसका जो गुण है अगर ठीक से अध्ययन करेंगे, हम आग्रह कर रहे हैं कि जो लोग आज सड़क पर उतरकर आंदोलन कर रहे हैं, पहले ठीक से पूरी योजना को पढ़ें, पूरे योजना को अच्छे तरीके से समझें और इस योजना का लाभ एज ए विद्यार्थी, as a student, as a इस देश के नागरिक वो किस प्रकार ले सकते हैं, इस अपॉर्चुनिटी का लाभ लेना चाहिए, न कि कोई बवाल काट करके इस, इससे, इससे कोई किसी प्रकार का उपद्रवी माहौल खड़ा करना चाहिए। हमारा आग्रह होगा पॉलिटिकल साथी से भी, राजनीतिक साथी से भी, नेता प्रतिपक्ष ने जिस प्रकार का बयान दिया है, हमको बड़ा अफसोस है, दुख हो रहा है कि इसी प्रकार के लोग ऐसे उपद्रव को कहीं ना कहीं से संचालित करने का काम करते हैं और कहीं ना कहीं युवाओं के मन के भाव को बिगाड़ने का काम करते हैं। युवा साथी निर्मल है, निश्चल है, उनको जिस प्रकार के किसी प्रकार के भ्रम में डाल करके आज सड़क पर उतार करके उनकी जो ताकत है, जो भारत माता की ताकत है, उसका मिसयूज कराने का काम ये लोग कर रहे हैं। उनको बिठा करके, उनको बुला करके, उनके बीच में जा करके ये किस प्रकार फ़ायदेमंद है, ये बात बताना चाहिए। पहली बात दे, और मैं कह रहा हूँ कि जो बाकी जॉब और नौकरी की अपॉर्चुनिटी है उसमें कहीं दखलंदाजी नहीं है इसके कारण कि साहब अब एक ही नौकरी मिलेगा यही, इसके सिवा कोई और नौकरी, कोई और अपॉर्चुनिटी नहीं आने वाला है अग्निवीरों के सामने। इस प्रकार की कोई बात सरकार नहीं कर रही है। अग्निवीरों के पास लॉट्स ऑफ अपॉर्चुनिटी है जॉब लेने का, अलग फील्ड में भी जाकर अपने एजुकेशन के हिसाब से जॉब लेने का, और फिर पढ़ करके ग्रेजुएशन अगर वो करके और कोई नौकरी करना चाहते हैं, यूपीएससी करना चाहते हैं, वीपीएससी करना चाहते हैं, इस प्रकार की भी अपॉर्चुनिटी वो खुद के पैसे से खड़ा कर सकते हैं। कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है यह, ये उनको समझाने की ज़रूरत है। और सभी प्रकार के जॉब राज्य सरकार जिस प्रकार से लाती है, केंद्र सरकार जिस प्रकार से लाती है, आपको मालूम होगा कि अभी इसके ठीक एक दिन पहले देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने एक प्रकार से पीएमओ का घोषणा हुआ है कि प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री जी ने सभी केंद्र सरकार के विभागों का समीक्षा किया है और जहां-जहां मानव बल की कमी है वहां उसको तुरंत अगले डेढ़ साल में भरा जाएगा और इसकी संख्या 10 लाख है।
कि दस दस लाख ही लोगों को, हाँ।
मतलब 10 लाख युवाओं को केंद्र सरकार में सीधा-सीधा नौकरी करने का अवसर समान रूप से आ रहा है। और इसके अतिरिक्त अगर जो भाई मैट्रिक पास किए हैं या ड्रॉप आउट हो गए हैं साढ़े सत्रह वर्ष की उम्र में, मैट्रिक करने के बाद, इंटर करने के बाद उनकी उम्र बची हुई है, उनके लिए अगर इस प्रकार की अपॉर्चुनिटी सरकार लाई है तो हम सभी मित्रों को मिलकर के इसका स्वागत करना चाहिए, न कि इसका विरोध करना चाहिए।
पर आपने कहा नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लोगों को भ्रमित कर रहे हैं, पर अगर हम एनडीए के ही सहयोगी दल की बात करें, जेडीयू और हम की, तो उनका भी कहना है कि ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पुनः विचार करना चाहिए।
देखिए, अब पुनर्विचार करने की बात जिन लोगों ने कही है, मुझे लगता है कि उनको खूब ठीक से इसका अध्ययन करना चाहिए। मैं आपको स्पष्ट शब्दों में कहा कि युवाओं में भ्रम फैलाने की ज़रूरत नहीं है। हम बिहार की सरकार जितने प्रकार की रोजगार ला रही है, बिहार की सरकार जितने प्रकार की नौकरी ला रही है, सभी प्रकार की नौकरी ओपन है, सभी के लिए समभाव के साथ उसमें दाखिला लेने का, उस कंपटीशन में भाग लेने का सबको अधिकार है। हम आरक्षण रोस्टर का भी पालन करते हैं। उसी प्रकार से केंद्र की सरकार जितने प्रकार की नौकरियां ला रही है वो सभी आ रहे हैं। इसके अतिरिक्त जो साढ़े सत्रह वर्ष के उम्र के लोग हैं, टेंथ करने के बाद ड्रॉप आउट हो गए या मैट्रिक की परीक्षा करने के बाद वो आगे पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, या वो आगे इंटर करना चाह रहे हैं, मतलब इस प्रकार के जो भी छात्र हैं साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष, ये तो ऐसा उम्र है कि जिसमें आप सभी तमाम कार्य के साथ साथ 20-25 लाख रुपए अपने आप प्राप्त कर सकते हैं, इंटरेस्ट माने इनकम टैक्स फ्री। और इस दरमियान जब आप ट्रेनिंग ले रहे होंगे तो 48 लाख का बीमा कवर भी उनको दिया जा रहा है। तो ये तो सामान्य जॉब से अलग, जो रेलवे की नौकरी है, सेना का जो अन्य भर्ती है, या फिर हम कह रहे हैं कि इसमें 25 परसेंट लोग सेना में भर्ती हो जाएंगे, या अन्य प्रकार का जो अपॉर्चुनिटी है, सचिवालय का जॉब है, टीचर का जॉब है, आ, हम कहते हैं कि एएनएम का जॉब है, और क्लर्कियल जॉब है, एसएससी है, बैंकिंग है, देश के अंदर कई प्रकार का जॉब है। ये सभी जॉब तो एज इट इज है, आपकी अपॉर्चुनिटी तो पूरी है, आप अपने मेहनत के हिसाब से अपने लिए वहाँ जॉब खड़ा कर सकते हैं। उसके अतिरिक्त अगर कोई युवा इस काम में आना चाहते हैं, चार साल बाद एक राशि लेकर स्वरोजगार करना चाहते हैं, अपना व्यापार करना चाहते हैं, इसमें बुराई क्या है मुझे बता दीजिए। यह एक अपॉर्चुनिटी मिल रहा है नए नौजवानों को, नए लोगों को, तमाम नौकरियों को स्थिर रखते हुए एक अलग से अपॉर्चुनिटी मिल रही है। तो हम समझते हैं कि उनको समझाने की ज़रूरत है, हमारे युवा साथियों से डायलॉग होना चाहिए। इस पर किसी प्रकार का कोई व्यक्ति कमेंट कर रहे हैं, वो साथी किसी दल के हों, पक्ष हो विपक्ष हो, कोई हो, मैं आग्रह करूंगा कि एक बार खूब अच्छे से इसका अध्ययन करें कि ये क्या योजना है, इसका देश को क्या लाभ होने वाला है, इसका सोसाइटी को क्या लाभ होने वाला है, इसका समाज के नौजवान को क्या लाभ होने वाला है, इसका ठीक से अध्ययन कर लें। और हम समझते हैं कि जो भ्रम की स्थिति पैदा करने का काम कुछ लोगों ने किया है, उससे युवाओं को उबारने की आवश्यकता है, उनको रोजगार के रास्ते में आगे बढ़ाने की ज़रूरत है।
तो चलिए, ये थे हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री जीवेश मिश्रा, जिन्होंने सारी बातों को स्पष्ट तरीके से समझाया है और साफ तौर पे सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेताओं से यह आग्रह किया है कि इस योजनाओं का पूरे तरीके से अध्ययन करें और जाके छात्रों को भी समझाएं। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।